आज की दुनिया में जैसा सामाजिक ढांचा है, जिस तरह से जीवन के कई पहलू व्यवस्थित हैं, उसकी वजह से महिलाओं को पुरुषों से कहीं ज़्यादा सेहत का ध्यान रखना पड़ता है। सिर्फ़ इसीलिए कि प्रकृति ने महिलाओं को बच्चे पैदा करने के लिए एक बहुत ही विस्तृत सिस्टम दिया है। हम सभी किसी महिला के गर्भ से ही पैदा हुए हैं तो अंदर एक विस्तृत व्यवस्था है। अगर आप अतीत को देखें तो आमतौर पर महिलाएँ 15-16 साल की उम्र से अपनी जीवन की प्रजनन प्रणाली का इस्तेमाल शुरू कर देती थीं। वे शायद जीवन भर या कम से कम उनके पूरे प्रजनन जीवन में किसी तरह से अपनी प्रजनन प्रणाली का उपयोग करती थीं। अगर किसी महिला के जीवन में छह, सात या आठ बच्चे होते थे तो शायद वो पूरा जीवन व्यस्त रहती थी। तो प्रजनन अंगों का एक तरीके से उपयोग होता था। इस वजह से महिलाएँ वैसी चीज़ों का सामना नहीं करती थीं जैसे आज कर रही हैं। एक और कारण यह है कि पुरुष और महिला दोनों ही शारीरिक रूप से बहुत मेहनत करते थे। शारीरिक मेहनत की वजह से पेट के आसपास कभी कोई चर्बी नहीं होती थी। कम उम्र में अगर कोई लड़की पेट पर चर्बी जमा कर लेती है तो वो खुद परेशानी को बुलावा दे रही है। इसके बारे में कोई दो राय नहीं है। ये जीवन के कई वांशिक और दूसरे पहलुओं पर निर्भर करता है कि ये कब होता है, पर पेट पर चर्बी जमा हो जाए तो एक युवा महिला पक्का परेशानी को बुला रही है। समस्याएँ होंगी। शायद वो ऑफ़िस में काम करती हैं, इसीलिए पर्याप्त शारीरिक गतिविधि नहीं होती, पर उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि उस काम में ज़्यादा शारीरिक मेहनत नहीं है। अगर आप किसी खेत में काम करती हैं तो बात अलग है। मुझे लगता है कि आप जिन समस्याओं की बात कर रही हैं, वो ज़्यादातर शहरी महिलाओं में हो रही हैं, क्योंकि उनकी शारीरिक गतिविधि कम है। भले ही वो सुबह आधा घंटा या एक घंटा व्यायाम करती हैं, पर बाकी समय वो बस बैठी रहती हैं। तो इस वजह से उस हिस्से में पर्याप्त गतिविधि नहीं होती। ये एक वजह है। दूसरी बात यह है कि प्रजनन प्रक्रिया का उपयोग नहीं किया जाता, ये एक और वजह है। तो अगर आप अपनी प्रजनन प्रक्रिया का उपयोग नहीं कर रही हैं, यानी अगर आप 21 साल की उम्र से पहले बच्चा पैदा नहीं कर रही हैं, तो ये बहुत महत्वपूर्ण है कि आपको हठ योग ज़रूर करना चाहिए। अगर आप जिम करते हैं या दौड़ते हैं, ये वो करते हैं, दौड़ना फिर भी ठीक है, पर अगर आप सिर्फ़ जिम में मांसपेशियाँ बनाकर फिट दिख रहे हैं तो ये अच्छा नहीं है।
आपको तीव्र हठ योग करना चाहिए। 12 साल की उम्र से अगर कोई बच्ची हठ योग करना शुरू कर देती है तो ये सभी समस्याएँ जिन्हें जिन्हें ज़्यादातर लोग एक बड़ी समस्या मानते हैं और अपने भीतर विकास के हर चरण से बहुत ज़्यादा संघर्ष से होकर गुजरते हैं, ये लड़कियाँ उनसे बिना किसी दिक्कत के होकर गुजरेंगी। तो ये होना चाहिए कि अगर किसी महिला के प्रजनन स्वास्थ्य को बिना प्रजनन के अच्छी स्थिति में बनाए रखना है तो ये बहुत ज़रूरी है कि कुछ चीज़ें की जाएँ। और आप इसके लिए जो कर रही हैं, उसका ज़्यादातर हिस्सा आपके सीने या पेट के हिस्से पर केंद्रित होना चाहिए। इसकी एक तरह से कसरत होनी चाहिए। ऐसी कोई प्रणाली नहीं है जो हठ योग की तरह इस पर काम करती है। हठ योग की प्रणालियाँ इस पर काम करेंगी और ऐसे विशेष आसन और प्रक्रियाएँ हैं जिन्हें सिखाया जा सकता है। अगर वो ऐसा करती हैं तो उन्हें मेडिकल हेल्प की ज़रूरत नहीं होगी जिसकी संख्या दुर्भाग्य से बड़े पैमाने पर बढ़ रही है।
Another dimension of this is also urban young women these days, a lot of them are very disturbed about something or the other.
इसका एक दूसरा आयाम यह भी है कि इन दिनों कई शहरी युवा महिलाएँ किसी न किसी बात को लेकर बहुत परेशान रहती हैं।
At one time, only your family or your children or your husband or your immediate friends disturbed you.
एक समय था जब सिर्फ़ आपका परिवार या आपके बच्चे या आपके पति या करीबी दोस्त ही आपको परेशान कर सकते थे।
Now you have friendship across the globe about anybody can freak you anytime.
अब दुनिया भर में आपकी दोस्ती है और कोई भी आपको कभी भी परेशान कर सकता है।
So just a message is enough that you worry about it for next three days.
तो बस एक मैसेज ही काफ़ी है और आप अगले तीन दिनों तक उसकी चिंता करते हैं।
For whatever reason, I don't want to blame it on anyone.
किसी भी वजह से मैं किसी एक चीज़ पर दोष नहीं डालना चाहता।
Become a norm that everybody stressed.
ये एक आम बात हो गई है कि सभी तनाव में रहते हैं तो इसे भी बहुत आसानी से हैंडल किया जा सकता है।
It's also
The basic body chemistry can be brought to such a level of balance within you if you do the right kind of yoga.
अगर आप सही तरह से योग करते हैं तो आपके भीतर मौजूद शरीर के बुनियादी रसायनों को संतुलन में लाया जा सकता है और आने वाली पीढ़ियों के लिए यही समाधान है, वरना ये चीज़ें बढ़ जाएँगी, क्योंकि आज मुझे लगता है कि ग्रामीण आदिवासी सभी प्रकार की महिलाओं को मिलाकर मेरे ख्याल से बच्चे पैदा करने की औसत उम्र 22 के आसपास हो गई है। पर मुझे विश्वास है कि अगले 25 सालों में ये शायद 35 हो जाएगी और ये बहुत अच्छी बात है। अगर ये 35 तक पहुँच जाती है और महिलाएँ खुद की देखभाल नहीं करती हैं तो युवा महिलाओं में ऐसी समस्याओं की संख्या कई गुना बढ़ जाएगी। अपना ख्याल रखने का मतलब दवाएँ लेना या डॉक्टरों के बारे में नहीं है।
You must start yogic processes so that the body brings a certain balance.
आपको योग प्रक्रिया शुरू करनी चाहिए ताकि शरीर में एक तरह का संतुलन आए, सिस्टम में रासायनिक संतुलन हो, सिस्टम में हार्मोनल बैलेंस हो, जिससे सभी ग्रंथियों का स्त्राव अच्छे से और संतुलित तरीके से हो। अगर ऐसा हो रहा है तो उन्हें ये गैर ज़रूरी बीमारियाँ नहीं होंगी। ठीक है, कुछ प्रतिशत लोगों को हमेशा कोई ना कोई शारीरिक बीमारी होगी जो एक अलग बात है, पर अभी ये प्रतिशत बहुत बड़ा है। हमारा समाज बीमारी के एक अप्राकृतिक स्तर पर पहुँच रहा है, इसे ठीक करना होगा, ये बहुत ज़रूरी है।